हेलो फ्रेंड्स, आप सबका एक बार फिर से स्वागत है reet designs में। तो आज हम बनाएंगे fabric latkan जो कि बहुत ही कम पैसों में तैयार हो जाएंगे और बेहद खूबसूरत भी होंगे। तो आप इसको अपनी kurti पे, ब्लाउज़ के बैक नेक पे, लहंगे पे, कहीं पे भी आप इसको डिज़ाइन कर सकते हो। सिर्फ पाँच या दस रुपये में ये latkan तैयार हो जाएंगे। तो चलिए हम अपने latkan बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने ब्रॉकेट के ये दो फैब्रिक कट किए हैं। मैं अभी आपको दिखा दूं मैंने कितने कितने कट किए हैं। तो साढ़े तीन इंच मैंने इसको चौड़ा रखा है और साढ़े तीन इंच ही लंबा रखा है, यानी कि चौरस फैब्रिक कट किए हैं दो, बिल्कुल इक्वल साइज़ के। तो अब हम इन दोनों फैब्रिक को ऐसे रखेंगे एक के ऊपर। तो इसको ऐसे यहाँ से बिल्कुल बराबर सेट करते हुए इसको ऐसे फोल्ड कर देंगे और यहाँ से हमें इसको राउंड शेप के साथ कट कर देना है यहाँ से। तो ऐसे आप इसको मार्क करके भी कट कर सकते हो, मैं ऐसे ही कट कर रही हूँ। हल्की सी राउंड शेप दी है मैंने नीचे से। तो अभी मैं आपको इसको खोल के दिखाती हूँ। ये देखिए राउंड शेप, ये ऐसे आ जाएंगे खोलने के बाद। दोनों फैब्रिक हमारे ऐसे कट चुके हैं। तो अब हम क्या करेंगे, इस पर हमें लेस स्टिच करनी है। तो मैं ये पर्ल्स वाली लेस स्टिच कर रही हूँ, आप अपने अकॉर्डिंग कोई भी लेस स्टिच कर सकते हो, लेकिन पर्ल वाली लेस इस पर ज़्यादा अच्छी लगेगी। बहुत ही आसानी से ये मार्केट में मिल जाती है। ऐसे हमने इसको सिंगल पैर से स्टिच करना है, बिल्कुल लेस के किनारे किनारे सिलाई लगानी है। और ये भी ध्यान में रखें कि फैब्रिक को आपने सीधा रखना है इस तरीके से। तो ये देखिए ये सिलाई हमारी लग चुकी है। अब हम दूसरे वाले फैब्रिक को ऐसे रखेंगे सीधा करके और इसको इसके ऊपर उल्टा करके रख देंगे और यहाँ पे ठीक उसी सिलाई के ऊपर सिलाई लगा देंगे जो हमने लेस को स्टिच करते हुए लगाई है। दोनों फैब्रिक को बराबर रखते हुए ऐसे सिलाई लगा देंगे हम लेस वाली सिलाई के ऊपर ही। और अब हम इसको यहाँ से ऐसे सीधा कर देंगे। ये देखिए लेस हमारी ऐसे आ जाएगी नीचे की तरफ, लेस भी हमारी गुम हो गई है और फिनिशिंग भी आ जाएगी ऐसे। साइड से ऐसे एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट कर देते हैं यहाँ से। और अब हम क्या करेंगे, इसके बीच में हमें डोरी रखनी है। ये मैं गोल्डन कलर की डोरी रख रही हूँ, ये रेडीमेड है, इजीली मिल जाती है मार्केट से। तो यहाँ पे सिलाई लगा देंगे डोरी को ऐसे बीच में रखते हुए। तो आप यहाँ पे हैंडमेड यानी कि हाथ से बनी हुई डोरी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। डोरी आपकी बिल्कुल सेंटर में आनी चाहिए। इस तरीके से हमें किनारी पे सिलाई लगा देनी है। और यहाँ से अब एक्स्ट्रा फैब्रिक को ट्रिम कर देते हैं।
और अब हम इसको सीधा कर देंगे लटकन को। डोरी को इस तरीके से खींचेंगे तो ये लटकन ऐसे आ जाएगा हमारा सीधा होके। ये देखिए कितना ब्यूटीफुल लग रहा है ना। तो ये देखिए कितनी आसानी से और कितना ब्यूटीफुल हमारा ये लटकन बनके तैयार हो गया है और कुछ ही पैसों में ये तैयार हो गया है। अगर आप इसको मार्केट से लेने जाएंगे तो ये चालीस पचास रुपये में मिलेगा ये ऐसा लटकन। आप इसको घर पे आसानी से और बहुत ही कम पैसों में तैयार कर सकते हो। तो अगर आपको मेरा ये latkan banane ka tarika और मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए, चैनल को Subscribe ज़रूर कीजिए। तो चलिए नेक्स्ट किसी और वीडियो के साथ मिलते हैं। Till then bye bye.